नमस्कार साथियों, मैं अरविंद सिंह आपका बहुत स्वागत करता हूं अपने रीजनिंग गुरु चैनल में। साथियों, आज के मैं अपने वीडियो में जीएस का बिल्कुल ही एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं और साथियों आज मेरा तरीका भी बिल्कुल बदला हुआ है। आज मैं आपके सामने जीएस के कुछ प्रश्न और उन प्रश्नों के चार उत्तर, जैसा कि किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है, एक क्वेश्चन दिए होते हैं, उसके चार ऑप्शन दिए होते हैं। इस तरह से मैं जीएस के आपको जीएस के 20 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन लेकर के आपके सामने आया हूं और आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। हर एक प्रश्न को आप देखिए और ये ऐसे 20 प्रश्न चुने गए हैं साथियों जो किसी न किसी कंपटीशन में पूछे गए हैं। मैं अपने हर वीडियो में ऐसे ही 20-20 क्वेश्चन जीएस के लिए आपके लिए लेकर के आऊँगा जो आपके लिए किसी भी कंपटीशन में बहुत लाभप्रद होगा। साथियों मेरे वीडियो में बने रहिए साथियों, और वीडियो शुरू होने के पहले आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में जो है अगर साथियों आपके कोई भी सवाल होते हैं तो आप कमेंट में उस सवाल को पूछ सकते हैं। अब बढ़ते हैं साथियों हम अपने पहले सवाल पर, और जैसा कि स्क्रीन पर आपके सामने पहला सवाल है, विश्व प्रसिद्ध नहर स्वेज नहर पर किस देश का अधिकार है? और आपके सामने विकल्प हैं, विकल्प ए में दिया है यूनान, बी में दिया है जर्मनी, सी मिस्र और डी में है रूस। आपको बताना है कि स्वेज नहर पर किस देश का अधिकार है। चार विकल्प हैं, आप मेरे साथ सोचिए और इस प्रश्न का सही उत्तर दीजिए। साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा मिस्र। और ये देखिए मैंने मिस्र पे आपको टिक लगा के दिखाया है। साथियों इस तरह से हम अब अगले प्रश्न पर देख रहे होंगे स्क्रीन पर। दूसरा प्रश्न साथियों है आज का, भारत का इलेक्ट्रॉनिक नगर निम्न में कौन सा है? विकल्प अगर आप देखेंगे तो दिया है आपका हैदराबाद, फिर दिया है आपका बेंगलोर, फिर दिया है मुंबई और फिर दिया है भोपाल। साथियों अगर हम बात करें भारत के इलेक्ट्रॉनिक नगर की तो आप सोचिए और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा होगा बी बेंगलोर। नेक्स्ट साथियों हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। साथियों तीसरा प्रश्न अगर आप देखेंगे तो रेडियो का आविष्कार किसने किया था? रेडियो के आविष्कार के बारे में पूछा गया है आपसे और विकल्प हैं A Marconi, B Colt, C Sholes, D Dunlop. और रेडियो का आविष्कार किसने किया था? बहुत ही पुराना प्रश्न है साथियों, सोच के बताइए क्या इसका प्रश्न का उत्तर कोल्ट होगा या सोल्ज होगा? जी नहीं साथियों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा मार्कोनी ए। और ये देखिए मैंने आपको टिक लगा करके दिखा दिया। आगे बढ़ते साथियों हम चौथा प्रश्न साथियों आपके सामने है, बहुत ही प्रसिद्ध क्वेश्चन, बहुत ही प्रसिद्ध प्रश्न आपका ये है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साथियों पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? चार विकल्प आपके सामने हैं। पहला है खेल के क्षेत्र में, दूसरा है साहित्य के क्षेत्र में, तीसरा है संगीत के क्षेत्र में और चौथा है पत्रकारिता के क्षेत्र में। तो पुलित्जर पुरस्कार मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद कर लीजिए। ये पुरस्कार को आप किस क्षेत्र में, ये पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है आप सोचिए और इसका प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का साथियों सही उत्तर होगा डी, पत्रकारिता के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन को आप याद कर लीजिए। आगे बढ़ते साथियों, प्रसिद्ध समाज व धर्म सुधारक कन्फ्यूशियस किस देश के थे? कन्फ्यूशियस किस देश के निवासी थे? कन्फ्यूशियस का ताल्लुक किस देश से है ये आपको बताना है और विकल्प आपके सामने दिया हुआ है ए रूस, बी अमेरिका, सी चीन, डी जापान।
और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? आपके सामने, आपके पास समय है एक सेकंड का, दो सेकंड का, सोचिए और आप अपने मन में इसका सही जवाब दीजिए। साथियों, मैं इसका जवाब बता रहा हूं आपको। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी, चीन। आगे बढ़ते साथियों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर। सामने अगला प्रश्न है और ये प्रश्न आपका है, निम्न में से किस चीनी यात्री ने नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की थी? साथियों, बहुत से चीनी यात्री भारत की यात्रा पर आए थे और उनमें से किस चीनी यात्री ने नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की थी? विकल्प के तौर पर आपके सामने है A Itsing, B Hiuen Tsang, C Fahien, D Sanyugan. साथियों, विश्व प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण करने वाला चीनी यात्री कौन सा चीनी यात्री होगा? और इस प्रश्न का सही उत्तर होगा साथियों बी ह्वेनसांग। साथियों, ये वही ह्वेनसांग है जो हर्षवर्धन, भारतीय शासक हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। अब साथियों हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न ये है आपका, ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले हिंदी के प्रथम कवि हैं। और इस प्रश्न में आपको चार उत्तर दिए हैं। पहला है आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र, बी में दिया हुआ है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सी में दिया हुआ है महादेवी वर्मा और डी में दिया हुआ है सुमित्रा नंदन पंत। तो साथियों आप बताइए, बहुत ही प्रसिद्ध पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार और ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले हिंदी के पहले कवि का नाम। साथियों, हिंदी के पहले कवि जिन्होंने ज्ञानपीठ पुरस्कार को जीता है वह सही उत्तर है डी सुमित्रा नंदन पंत। जी हाँ साथियों, हम बढ़ते हैं। साथियों आपका अगला प्रश्न है, हालांकि प्रश्न नंबर ये सात है लेकिन है ये आपके लिए एक नया प्रश्न है। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साथियों, अभी इसके पहले का प्रश्न था कि ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले हिंदी के पहले कवि। इस बार का प्रश्न है ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साथियों, ए साहित्य, बी रंगमंच, डी सी चिकित्सा और डी पत्रकारिता। तो इन चारों क्षेत्रों में से किस क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है? साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए साहित्य। साथियों ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है और आप ए पे टिक कीजिए, ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा साथियों, साहित्य के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अब आपके सामने ये अगला प्रश्न आ गया साथियों, प्रसिद्ध पुस्तक मदर के लेखक कौन है? साथियों ये एक बहुत ही प्रसिद्ध किताब है, बहुत ही फेमस बुक है मदर। इसके राइटर बताना है आपको। विकल्प में आपका पहला विकल्प है विलियम वर्ड्सवर्थ, बी में दिया हुआ है मैक्सिम गोर्की, सी में हिटलर और डी में शेक्सपियर। साथियों मदर के लेखक कौन हैं बताइए, सोचिए आपके मन में क्या जवाब चल रहा है। साथियों इस प्रश्न का उत्तर डी शेक्सपियर नहीं होगा। साथियों इसका सही विकल्प होगा गोर्की। ये जी हाँ, मैक्सिम गोर्की ने मदर पुस्तक को लिखा था साथियों। अब हम बढ़ते साथियों स्क्रीन पर आपके सामने ये दसवां प्रश्न है, नाना साहब का वास्तविक नाम क्या था? नाना साहब का वास्तविक नाम बताना है आपको और विकल्प में आपका है A Dhundu Pant, B Ramchandra Pandurang, C Tanaji, D Bajirao Peshwa.
और साथियों, नाना साहब का वास्तविक नाम क्या होगा, क्या होगा, सोचिए सोचिए। और आप टिक करेंगे हमारे साथ। इस प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प ए धुंधु पंत। विकल्प ए धुंधु पंत। अगला प्रश्न साथियों है, ओलेरी कल्चर के अंतर्गत किस चीज के उत्पादन पर बल दिया जाता है? विकल्प है ए फूल उत्पादन, बी फल उत्पादन, सी शहद उत्पादन, डी सब्जी उत्पादन। तो साथियों ओलेरी कल्चर के अंतर हम ओलेरी कल्चर के अंतर्गत हम किस चीज़ के उत्पादन पर बल देते हैं? सोचिए मेरे साथ आप, क्या फूल का उत्पादन करते हैं, फल का उत्पादन करते हैं, शहद का उत्पादन करते हैं या सब्जी का उत्पादन करते हैं? ओलेरी कल्चर का ताल्लुक साथियों किस चीज़ से है, बताइए। और इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी सब्जी उत्पादन। जी हाँ साथियों, डी पे आप टिक करेंगे। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर साथियों। साथियों अगला प्रश्न आपका है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन आपका, ग्रीनविच स्थान इंग्लैंड के किस शहर में है? साथियों ये ग्रीनविच वही है जहां से हम विश्व का मानक समय तय करते हैं। साथियों प्रत्येक देश में क्या समय होगा उसका एक मानक समय होता है, और इसी तरह से पूरे विश्व का मानक समय इंग्लैंड के ग्रीनविच स्थान से लिया गया है साथियों। और ये ग्रीनविच स्थान इंग्लैंड के किस शहर में है? विकल्प के तौर पे आपके सामने है <coughs> A Cambridge, B Manchester, C London और डी बर्मिंघम। साथियों ग्रीनविच किस शहर में है? इसका सही विकल्प होगा साथियों सी लंदन। हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर साथियों। इस बार साथियों आपके सामने प्रश्न आया है, निम्न में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? विकल्प में दिया हुआ है आपको, ऑप्शन दिया हुआ है A carbon dioxide, B methane, C argon, D nitrous oxide. तो साथियों वो कौन सी वह कौन सी गैस है जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है? क्या होगा इसका विकल्प? क्या इसका विकल्प बी मीथेन सही होगा? जी नहीं, का सही उत्तर है सी ऑर्गन। सी ऑर्गन पे आप टिक लगाएंगे। नेक्स्ट साथियों आपका अगला प्रश्न है और बहुत ही फेमस प्रश्न है ये आपका, किस भारतीय ने अफ्रीका के सबसे ऊंचे पर्वत किलिमंजारो को पार कर सफलतापूर्वक चढ़ाई कर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? साथियों किलिमंजारो पर्वत पर सफलतापूर्वक चढ़ाई कर विश्व रिकॉर्ड बनाने वाले भारतीय का नाम, और विकल्प में आपके दिए हुए हैं चार भारतीय, A Advait Bhartiya, B Arunima Sinha, C Shivangi Pathak, D Ankur Rai. साथियों बताइए, <clears throat> ये आपकी बहुत ही फेमस घटना साथियों, अखबारों में और टीवी की न्यूज़ पर एक क्वेश्चन इसका आंसर छाया था। साथियों वो कौन सा भारतीय है जिसने किलिमंजारो पर्वत पर चढ़ाई करके विश्व रिकॉर्ड बनाया? और इसका विकल्प होगा आपके दिमाग में आप भी सोच रहे होंगे, जी नहीं साथियों, इसका विकल्प होगा ए अद्वैत भरतिया। जी हाँ साथियों, अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न। अगला प्रश्न साथियों आपके सामने है, कोयले की सर्वोत्तम किस्म निम्न में कौन सी होती है? साथियों कोयले के कई प्रकार हैं और उनमें से विभिन्न प्रकार आपके सामने नीचे दिए हुए हैं। इनमें से आपको कोयले की सर्वोत्तम किस्म कौन सी है, सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला कौन सा है? विकल्प है A lignite, B anthracite, C bituminous और डी पीट। तो कोयले की सर्वोत्तम किस्म आप क्या सोच रहे हैं अपने मन में, बिटुमिनस, लिग्नाइट, पीट या एंथ्रासाइट? साथियों कोयले की सर्वोत्तम किस्म होगी विकल्प बी एंथ्रासाइट। नेक्स्ट साथियों, नेक्स्ट साथियों अगला प्रश्न आपके सामने आ गया, पंपास घास का मैदान किस देश में है? मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, और ये मैं अपने पिछले जीएस की वीडियो में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। आपको बताना होगा कि पंपास घास का मैदान किस देश में पाया जाता है, किस देश में स्थित है। और विकल्प के तौर पे आपके सामने है दक्षिण अफ्रीका, बी रूस, सी अर्जेंटीना, डी ऑस्ट्रेलिया। सोचिए सोचिए साथियों और जल्दी से इस प्रश्न का सही उत्तर दीजिए। और इस प्रश्न का सही उत्तर बी रूस नहीं होगा, ए दक्षिण अफ्रीका भी नहीं होगा। साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा पंपास घास का मैदान पाया जाता है सी अर्जेंटीना में। तो अर्जेंटीना पे आप टिक करिए। ये साथियों मैंने आपको बताया था, पास हो गई, कौन पास हो गई? टीना पास हो गई। तो ये साथियों पंपास। साथियों आपके सामने अब अगला प्रश्न आ गया है, व्हाइट गोल्ड क्रांति का संबंध किससे है? साथियों ये भी मैंने अपने जीएस में एक वीडियो में डाला था, जिसमें मैंने आपको महत्वपूर्ण क्रांतियों के बारे में, नीली क्रांति, पीली क्रांति और इस तरह की कई सारी क्रांतियों के बारे में बताया था। और उसी में से ये आपका एक प्रश्न है, व्हाइट गोल्ड क्रांति का संबंध किससे है? विकल्प ए अंडा उत्पादन, विकल्प बी फल उत्पादन, विकल्प सी कपास उत्पादन, विकल्प डी केसर उत्पादन। तो साथियों बताइए आप, व्हाइट गोल्ड क्रांति का ताल्लुक, व्हाइट गोल्ड क्रांति के अंतर्गत हम किस चीज़ के उत्पादन पर बल देते हैं? आपके सामने चार विकल्प हैं, आप अपने मन में इसका सही जवाब दीजिए। और अब मैं इसका, इस प्रश्न का सही उत्तर बताने जा रहा हूं साथियों। इसका प्रश्न का सही उत्तर होगा सी कपास उत्पादन। सी कपास उत्पादन पर टिक कीजिए साथियों आप। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं। साथियों अगला प्रश्न है, इच्छा मृत्यु को लागू करने वाला पहला देश कौन सा है? इच्छा मृत्यु साथियों, दया मृत्यु भी इसे कहते हैं। इच्छा मृत्यु को लागू करने वाला पहला देश, विकल्प ए भारत, विकल्प बी स्विट्जरलैंड, विकल्प सी नीदरलैंड, विकल्प डी बेल्जियम। तो बताइए साथियों, इच्छा मृत्यु यानी कि यूथनेशिया को किस देश ने सबसे पहले लागू किया? क्या होगा इस सही, इस प्रश्न का सही जवाब? और साथियों इस प्रश्न का सही जवाब होगा विकल्प सी नीदरलैंड।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं साथियों, ये अगला प्रश्न आपके सामने है, कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है साथियों? नोबल गैस के नाम से फेमस गैस कौन सी? विकल्प A hydrogen, B oxygen, C carbon dioxide और डी में दिया हुआ है आपका विकल्प हीलियम। तो चारों गैसों में से आपको बताना है कौन सी गैस नोबल गैस भी कहलाती है। क्या होगा इसका सही विकल्प? साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर डी हीलियम होगा। जी हाँ साथियों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट साथियों, ये अगला प्रश्न आपके सामने आ गया। नाटो NATO स्थित है। नाटो साथियों एक संगठन है, नॉर्थ एटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन। यह एक सैन्य संगठन है नाटो विश्व का, और इसका मुख्यालय किस देश में है, किस देश के किस शहर में है, ये आपके सामने बता, ये आपके सामने विकल्प दिया हुआ है। पहला विकल्प आपके सामने है ब्रुसेल्स, दूसरा विकल्प आपके सामने है पेरिस, तीसरा विकल्प है लंदन और चौथा विकल्प है न्यूयॉर्क। नाटो का मुख्यालय किस देश में स्थित है बताइए साथियों। और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? पेरिस नहीं साथियों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए ब्रुसेल्स। ब्रुसेल्स पर टिक मारिए साथियों। ब्रुसेल्स ये बेल्जियम की राजधानी, बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में नाटो का मुख्यालय है साथियों। अब हम बढ़ते हैं साथियों, ये आपका अगला प्रश्न है और इस प्रश्न में आप देखेंगे तो बहुत ही फेमस जल्लीकट्टू खेल, जल्लीकट्टू खेल निम्न में से किसके साथ जुड़ा है? विकल्प ए त्रिशूर, विकल्प बी रथ दौड़, विकल्प सी पोंगल, विकल्प डी ओणम। मतलब ये जल्लीकट्टू खेल का संबंध दिए गए चार विकल्पों में से किस विकल्प के साथ है? साथियों ये जो नीचे के चारों विकल्प हैं ये एक तरह से एक त्यौहार हैं और जल्लीकट्टू खेल किस त्यौहार के साथ जुड़ा है इसको आपको बताना है साथियों। क्या होगा इसका विकल्प? सोचिए, आपके पास समय है एक सेकंड का, दो सेकंड का। इस प्रश्न का सही उत्तर साथियों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी पोंगल। आप पोंगल पर टिक मारेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर। जी हाँ साथियों, इस तरह से ये जीएस के ट्वेंटी प्रश्न साथियों, और मैं आपको इन ट्वेंटी प्रश्नों के साथ जो है ये बताना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियो को देखते रहिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि किसी भी तरह से मैं अगर कोई और वीडियो डालता हूं, मैं जीएस का, रीजनिंग का या हिंदी का जो भी वीडियो डालूं, आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मेरे वीडियो को देखिए। साथियों मैं आपके लिए वही चीज़ लेकर के आऊँगा जो सीधे किसी कंपटीशन से आपके लिए ताल्लुक़ रखेगा साथियों। और आज के मेरे वीडियो में इतना ही साथियों, धन्यवाद साथियों।